असकार स्वागत है आपका पंजब के इस स्रीट दिली में दिली सरकार ने बाड़ा हंदुराओ अस्पताल को नोन कोविड अस्पताल घोशित कर दिया है यानि अब यहां किसी कोरोना मरीज का इलाज नहीं होगा दिली सरकार ने कहा कि उत्तरी दिली नगर निगम के कमिशनर ने निवेदन किया था कि बाड़ा हंदुराओ अस्पताल को कोविड अस्पताल में नौन कोविड अस्पताल घोशित किया जाए दिली सरकार ने इस निवेदन का परिक्षन किया और पाया कि इस अस्पताल में पहले ही मरीज कम थे इस अस्पताल के डॉक्टर वेतन नहीं मिलने की वज़ा से हरताल पर है दिली सरकार के स्वास्त विभाग की और सिजारी एक आदेश के मताबिक बाड़ा हिंदुराओ अस्पताल 14 जून को बढ़ते मामलों को देखते हुए COVID-19 अस्पताल खोशित किया गया था ये वैस समय था जब दिली में कोरोना मामले बड़े पैमाने पर सामने आ रहे थे दिली सरकार ने शनिवार को आदेश दिया था कि नगर निगम द्वारा संचालित अस्पताल से मरीजों को उसके तहट आने वाले अस्पतालों में स्थाना अंत्रित किया जाए गौरतलब है कि बाड़ा हिंदुराओ अस्पताल के रेजिडेंट डॉक्टर तीन महीने से वेतन नहीं मिलने की वज़ा से शुक्रवार से संकेतिक बेमियादी हर्ताल पर चले गए थे पहले दिली सरकार ने इस अस्पताल के सभी मरीजों को अपने अस्पतालों में शिफ्ट किया उसके बाद दिली की नगर निगमों को कहा गया कि अगर आपको अस्पताल चलाने में समस्या आ रही है और आप स्टाफ का वेतन तक नहीं दे पा रहे तो अस्पताल दिल्ली सरकार को सौप दे इसके बाद अब 12 हिंदुराव अस्पताल को नौन कोविड अस्पताल घोशित कर दिया गया वहीं खल खबर ये आई कि राश्टर राजधानी दिल्ली में कोविड नाइंटीन के कारण 45 लोगों की मौत हो गई जिससे यहां मृतकों की संख्या बढ़कर 5854 हो गई कोरोना वेरस संक्रमन के 3036 नए मामले सामने आए जिससे संक्रमित लोगों की कुल संख्या 3,14,000 से अधिक हो गई अधिकारियों ने यह जानकारी दी 2-12 अक्टूबर के बीच रोजाना नए मामलों की संख्या 3,000 से कम रही थी आकडों के निसाद 10 अक्टूबर और 29 सितंबर को शेहर में 48 मरीजों की मौत हुई थी जो 16 जुलाई के बाद किसी एक दिन की सबसे ज्यादा संख्या दी 16 जुलाई को दिली में 58 मरीजों की मौत हुई थी ऐसी यह तमाम बड़ी खबरों से जुड़े धनी के लिए बने रही है पंजाब के इसरी दिली के साथ दिली जुलाद की साथ